Friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में बना रहे हैं एक बहुत ही मज़ेदार masala vada की recipe. इसे आप अपने ब्रेकफास्ट या इवनिंग स्नैक्स में बना के एंजॉय कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। recipe पसंद आती है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, इस वड़ा को बनाने के लिए यूज़ करें यहाँ पर चने की दाल। ये एक कप चने की दाल है। इसे मैंने ओवरनाइट सोक कर दिया था क्योंकि recipe को मैंने सुबह बनाया है, या फिर आप इसे तीन से चार घंटे पहले अच्छे से सोक कर देंगे। पानी को छान लेंगे दाल से और थोड़ी सी यहाँ पर मैंने दाल अलग रख दी है, इसे हम यूज़ करने वाले हैं वड़ा में। तो आइए सबसे पहले दाल को पीस के तैयार कर लेते हैं। पानी का यूज़ नहीं करेंगे और दाल को थोड़ा सा दरदरा पीस कर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, दाल को मैंने पीस लिया है और बिल्कुल पेस्ट नहीं बनाया है, थोड़ा सा दरदरा रखा है और इसी तरह से आपको इसे पीस कर तैयार करना है। जो थोड़ी सी दाल हमने यहाँ पर अलग रखी थी, एक से दो बड़ा चम्मच, उसे भी डाल देंगे। ले रहे हैं ताज़ा नारियल, इसे आप कस के भी डाल सकती हैं या इस तरह से मैंने फ्लेक्स बना लिए हैं, जिस तरह से भी आप डालना चाहें इसे डाल सकते हैं। एक से दो बड़े चम्मच यूज़ कर रहे हैं यहाँ पर और ताज़ा नारियल यहाँ पर यूज़ करें। इसके बाद डाल रहे हैं कटा हुआ हरा धनिया, थोड़े से कटे हुए कड़ी पत्ता, दस से बारह कड़ी पत्ता मैंने यूज़ किए हैं, इस वड़ा में ज़रूर डालें। ऐड कर रहे हैं यहाँ पे एक बड़ा प्याज जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। कटी हुई हरी मिर्च डाल रहे हैं, स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच यहाँ पर हम डालने वाले हैं मूंगफली, इसे मैंने क्रश करके यहाँ पे डाल दिया है। इसे मैंने रोस्ट नहीं किया है, सिर्फ इसे क्रश कर दिया है। यहाँ पर ले रहे हैं दो से तीन कलियाँ लहसुन और एक इंच अदरक, इसको मैंने कस के डाल दिया है। डालेंगे एक छोटा चम्मच सौंफ, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा वड़ा में। आधा छोटा चम्मच डाल रहे हैं गरम मसाला पाउडर। इसके बाद डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और नमक डालने के बाद नेक्स्ट हम डालने वाले हैं यहाँ पर एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, इसे मैंने ऐड कर दिया है। नेक्स्ट हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं स्वाद अनुसार थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। अगर आप सिर्फ हरी मिर्च से भी बनाना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पे डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच, आप देख सकते हैं टेबल स्पून मैंने लिया है चावल का आटा। ये सिर्फ थोड़ा सा बाइंड करने के लिए डाल रहे हैं यहाँ पर। इस तरह से इसे डाल के दाल को अच्छे से यहाँ पर सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर देंगे। पानी का यूज़ बिल्कुल ना करें जब आप दाल को पीस रहे हैं। इस तरह से दरदरा पीस के तैयार करें और चावल के आटा डाल के सारी चीज़ों को अच्छे से कंबाइंड कर लेंगे। आप देख सकते हैं मिक्सचर अच्छे से कंबाइंड हो गया है और इस तरह से हम अच्छा सा जो एक वड़ा है उसे शेप दे पा रहे हैं। किसी भी तरह का शेप आप दे सकते हैं वड़ा को बनाने के लिए। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा राउंड शेप दिया है और इस तरह से दबाते हुए इसे थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा जो वड़ा है यहाँ पर बनकर तैयार है। इसे तलने के लिए आगे तैयार करेंगे तो इस तरह से सारे वड़ा बनाकर साइड कर लेंगे।
कढ़ाई में मैंने तेल को गरम कर लिया है। एक बार हाई हीट पे गरम करके फ्लेम को थोड़ा सा कम कर देंगे और इस तरह से सारे वड़ों को डाल देंगे और डालने के बाद फ्लेम को फिर से मीडियम कर देंगे। जितने वड़े कढ़ाई में आ सकते हैं आप उन्हें अच्छे से डाल दें। हाई फ्लेम पे वड़ों को ना तलें, इससे वड़े अंदर से कच्चे रह जाएंगे। मीडियम फ्लेम रखते हुए दोनों तरफ से चला लेंगे और एक अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक वड़ों को भूनकर तैयार कर लेंगे। ये वड़े खाने में बहुत ही Crispy होते हैं और चने की दाल से बनाए हैं तो टेस्ट बहुत ही मज़ेदार होता है। तो आइए फटाफट से वड़ों को यहाँ पर Crispy होने तक भून लेते हैं। और ये देखिए इसमें बहुत अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है। वड़ों को यहाँ पर निकाल लेते हैं। और ये देखिए हमारे झटपट बनने वाले मसाला वड़े यहाँ पर बनकर तैयार हैं। किसी भी चटनी के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं। और ऊपर से ये बहुत ही Crispy बनते हैं, अंदर से सुपर सॉफ्ट वड़े बनकर तैयार हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे वड़े निकाल लिए हैं। तो आइए एक वड़े को चेक कर लेते हैं। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्प बना है, अंदर से सुपर सॉफ्ट वड़ा बन के तैयार हुआ है। तो इस तरह से recipe को बना के एंजॉय करें। recipe आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें, आगे आने वाली हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आपसे मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।